तो आप देख रहे हैं आपका solution. आज के इस वीडियो की मदद से आप सभी जानेंगे कि आप भीम एप्लीकेशंस में अपनी upi pin को किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और भीम एप्लीकेशंस में अपनी upi pin को चेंज करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी भीम एप्लीकेशंस को ओपन करनी होगी। जैसा कि यहाँ पर देखेंगे मैंने अपना भीम एप्लीकेशंस को ओपन कर लिया है। अब इस एप्लीकेशंस में यहाँ पे आपसे पासकोड मांगा जाएगा। आपका जो भी पासकोड है यहाँ पर आपको दे देनी है, या फिर आप चाहे तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी दे सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल फिंगरप्रिंट यूज कर लेता हूँ और इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल रही है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अब आपको थोड़ी सी वेट करनी है, आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगी। अब इसका bhim upi pin change करने के लिए आपको क्या करनी है, आइए देखते हैं। जैसा कि यहाँ पर देखेंगे फेडरल बैंक दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और इसके बाद आपको यहाँ पे जो भी बैंक आपका दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको क्लिक कर लेनी है। यानी कि यहाँ पर जो भी आपका बैंक दिखाई देगा वो बैंक आपके डिफ़ॉल्ट में सेट है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। अब जैसा कि यहाँ पर देखेंगे इसमें मेरा तीन बैंक ऐड है, जैसे कि Federal Bank, State Bank of India, ICI bank. अब मुझे जिसका भी यहाँ पे upi pin को चेंज करना है, स्टेट बैंक का upi pin change नहीं होगा क्योंकि मैंने इसका upi pin बनाया ही नहीं है। मेरे पास इसका डेबिट कार्ड नहीं है, इसलिए मैंने इसका upi pin नहीं बनाया है। अब मैं फेडरल बैंक या फिर आईसीआई बैंक का यहाँ पे upi pin को चेंज कर सकता हूँ। तो अपनी upi pin change करने के लिए सिंपल से आपको बैंक जो दिखाई दे रहा है, जैसे कि मुझे आईसीआई बैंक का upi pin change करना है तो मुझे इसके ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर देखेंगे आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगी। अब चेंज करने के लिए चेंज upi pin का जो ऑप्शंस देखने को मिल रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेनी है। ये ऑप्शंस आपका तभी काम आएगा जब आपको पुराना वाला upi pin याद हो। यदि पुराना वाला upi pin याद नहीं है तो आप फॉरगॉट upi pin के ऊपर क्लिक करके इसे फॉरगॉट कर सकते हैं। नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिखाई देता होगा, उसके ऊपर क्लिक करके किस तरीके से फॉरगॉट करते हैं ये आप जान सकते हैं। तो चलिए मैं चेंज upi pin के ऊपर क्लिक करके इसे चेंज करता हूँ। चेंज मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर enter four digit old upi pin का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ आपको वो upi pin टाइप करना है जो भी आपका यहाँ पे पुराना वाला था। तो चलिए मैं पुराना वाला टाइप करता हूँ और इसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ। ये मैंने पुराना वाला upi pin टाइप कर दिया। अब यहाँ पर एक एरो का आइकॉन दिखाई देगा, आपको इस एरो के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देनी है। अब देखेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन आ जाएगा। Enter four digit new upi pin का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे new digit new upi pin type करनी है जो भी आपका upi pin है। तो यहाँ पे मैंने न्यू upi pin टाइप कर दिया जो भी मेरा upi pin था। और इसके बाद आपको एक एरो का यहाँ पे आइकॉन दिखाई देगा सही का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देनी है। अब फिर से आपको उसी upi pin को टाइप करनी है जो अभी आपने दिया था। तो चलिए मैं कर देता हूँ।
और इसके बाद आपको यहाँ पर जो है सही के आइकॉन के ऊपर फिर से क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब देखेंगे इस तरीके से इंटरफेस दिखाई दिया, upi pin changed successfully, इसी तरीके से ऑप्शंस देखने को मिल रही है, यानी कि इस बैंक अकाउंट का upi pin successfully changed हो चुका है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप लोग भी यहाँ पे भीम एप्लीकेशंस में upi pin को चेंज कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट का। I hope कि आप लोगों को आज का वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।